तो गुड मॉर्निंग ऑल स्टूडेंट्स, आज हम करने वाले हैं चैप्टर cell. Cell एक बेसिक चैप्टर है जो सभी एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो आज हम वही चैप्टर शुरू करने वाले हैं। बेसिक से स्टार्ट करेंगे और आपको आगे तक लेके जाएंगे एडवांस तक, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं cell. सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन आता है what is cell. What is cell, cell होता क्या है, what is cell. तो हमने बोला कि भाई cell होता है basic unit, basic unit which is functional and functional, ठीक है, basic unit which is functional and structural, which is basic unit functional and structural. सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन आया कि what is cell, cell क्या होती है। तो हमने बोला cell is a basic unit. Cell क्या होती है, एक बेसिक यूनिट होती है जो कि, जो कि क्या, जो कि क्या प्रोवाइड करती है, फंक्शनल एंड स्ट्रक्चर यूनिट हम इसको बोल सकते हैं। ये लाइफ, लाइफ की structure, structure and functional unit इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसके आगे हमने बात की कि भाई cell किन किन, किन किन ऑर्गेनिजम्स में पाया जाता है। तो हमने बोला कि cell provided in plants and animals, ठीक है। तो हमने बोला कि cell provide in plants and animals, cells animals में भी होते हैं और प्लांट्स में भी होते हैं। अब आपको पता होगा अगर cell प्लांट्स और एनिमल्स में होते हैं तो आपको पता होगा कि प्लांट्स में अलग होंगे और एनिमल्स में भी अलग होंगे, ठीक है। तो ये भी आपको पता होगा, ठीक है। तो हम एक cell का डायग्राम बनाते हैं, बेसिक डायग्राम होगा, ज़्यादा उसमें कुछ, कुछ वो नहीं होगा, ठीक है। तो हम एक बेसिक डायग्राम बना देते हैं cell का एक बार, तो हमें समझ में आ जाए, ठीक है। तो हमने बोला इसको देखो, तो हमने एक डायग्राम बनाया। हमने क्या डायग्राम बनाया, हमने एक ऐसे डायग्राम बना लिया cell का, ठीक है। हमने एक cell का डायग्राम बना लिया। फिर हमने बोला, फिर हमने बोला कि ये जो है इसके पार्ट्स, ये जो हैं, ठीक है, ये जो इसके पार्ट्स हैं cells के, ठीक है, ये जो इसके पार्ट्स हैं इसको हमने नाम क्या दिया, न्यूक्लियर एनवेलप। क्या नाम दिया इनको, क्या नाम दिया हमने, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर एनवेलप। क्या नाम दिया, न्यूक्लियर एनवेलप, ठीक है। तो इसके अंदर ये एक चीज़ हो गई। और cell के अंदर क्या होता है आपको पता है, cell के अंदर न्यूक्लियस होगा, ठीक है। एक न्यूक्लियस बना देते हैं, तो ये क्या हो गया, एक न्यूक्लियस हो गया, अब आपको पता है न्यूक्लियस में क्या होते हैं, डीएनए और आरएनए बहुत पाए जाते हैं, तो इसमें क्या होगा, क्रोमोसोम्स भी पाए जाएंगे। तो हम क्रोमोसोम्स को डिफाइन करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले तो क्रोमेटिन बना देते हैं, यहाँ पर क्रोमेटिन बना देते हैं। Thread like structures which are present in the cell of a nucleus is known as chromatin, ठीक है। ये हमने क्या बना दिया, क्रोमेटिन बना दिया। ये हमने क्या बना दिया, क्रोमेटिन। क्या बना दिया ये हमने, क्रोमेटिन। अब आपने बोला सर व्हाट इज क्रोमेटिन, ठीक है। आपने बोला कि व्हाट इज क्रोमेटिन, तो मैंने बोला कि क्रोमेटिन क्या होते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि हमारे cell के न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। इनका क्या क्या काम क्या होता है सर, ये डीएनए एंड आरएनए से कंसिस्ट होते हैं और ये आगे की जो भी जनरेशन होती है, हेरिडिटी होती है, उनको आगे बढ़ाने में कोशिश करते हैं, ठीक है। तो क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स का भी यही काम होता है, आपको पता है, ठीक है। क्रोमोसोम्स में क्या होता है, डीएनए आरएनए बहुत होता है। तो हम यहाँ पर एक क्रोमोसोम्स का एक क्रोमोसोम्स का एक डायग्राम बना लेंगे यहाँ पर ऐसे। ये देखो, ये हमारे क्या हो गए, क्रोमोसोम्स। ये हमारे क्या हो गए, chromosomes which are present inside the nucleus, ठीक है, ओके। तो ये क्या हो गए, क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स हो गए, ठीक है। ये जो क्लास है ये सभी एग्जाम्स के लिए उपयोगी क्लास है। जिस भी एग्जाम में cell आता है तो ये cell के लिए जो एमसीक्यू क्वेश्चन बनते हैं उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। और ये जो एमसीक्यू जो बनते हैं ये इस क्लास से ही बन के बन के निकलेंगे। आप देख लेना चाहिए, कोई सा एग्जाम उठा लेना, इस इस इसी से बन के निकलेंगे। आज हम इसका सिर्फ इंट्रोडक्शन करने वाले हैं और इसके आगे भी हम पार्ट निकालेंगे, जैसे cell ऑर्गेनेली हो गया और उसके बाद भी जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, राइबोसोम्स हो गया, प्रोटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म, ये सब cell डिवीजन हो गया, M G one phase, G two phase, ये सब हम देखेंगे, एम आर एन ए, ये सब कुछ हम देखने वाले हैं, ठीक है। कार्योकिनेसिस, एनोफेज, ये सब हम देखने वाले हैं। लेकिन ये जो हमारी वीडियो होने वाली है सिर्फ इंट्रोडक्शन की वीडियो होने वाली है कि cell होता क्या है, मेनली cell होता क्या है, उस, उस उसके ऊपर यह वीडियो बनाई गई है, ठीक है। तो हम आगे चलते हैं। तो हमने बोला कि हमने ये समझ लिया कि व्हाट इज cell, ठीक है। हमने cell का डायग्राम बना लिया और उसके अंदर के जो भी हमने, हमने ये जो पार्ट हैं इनको भी डिस्कस कर लिया, क्रोमोसोम्स हो गया, क्रोमेटिन हो गया, न्यूक्लियर एनवेलप हो गया, इनको भी हमने डिस्कस कर लिया। तो हम आगे क्या चल, आगे चलते हैं कि cell आया कहाँ से भाई, cell आया कहाँ से। जैसे मान लो एक चेयर है, चेयर, तो उसका नाम कहीं से ना कहीं से तो आया होगा, ठीक है। जैसे चेयर एक इंग्लिश वर्ड है, तो हमने बोला कि cell किससे ड्राइव हुआ है, तो हमने बोला कि ये लैटिन वर्ड से डिवाइड ड्राइव हुआ है, ठीक है, लैटिन वर्ड से डराइव्ड हुआ है ये। तो हमने बोला कि Derived from Latin word, derived from Latin word. हमने ये समझ लिया कि ये कौन सी भाषा से निकल के आया, तो हमने बोला लेटिन भाषा से निकल कर आया है, ठीक है। तो आप बोलोगे सर लेटिन भाषा से तो निकल के आया है, लेकिन ये सेल जो है लेटिन भाषा का नाम थोड़ी ना, इसका कुछ अलग नाम होगा लेटिन भाषा में। तो हमने बोला कि हाँ आपने सही कहा कि इसका एक अलग नाम भी होता है। इसके हमने लेटिन वर्ड में दो नाम सुन रखे होंगे आप सभी बच्चों ने, एक होता है सेलुलस और एक होता है सेलुला, ठीक है। ये दो नाम मेन नाम होते हैं लेटिन वर्ड में, ये दो नाम, ये दो नाम होते हैं सेलुलस और सेलुला, ठीक है। लेटिन वर्ड से निकल के आया है सेल वर्ड और सेलुला और सेलुलस, इसके जो हैं वो नाम होते हैं लेटिन भाषा में। हमने ये चीज़ सीख ली, एक और चीज़ सीख ली हमने, ठीक है। हमने ये सीख लिया कि सेल आया कैसे, ठीक है। सेल में मेन मेन क्या फंक्शन होते हैं सेल के, ये भी सीख लिया हमने। सेल होता क्या है, व्हाट इज सेल, ये भी सीख लिया हमने। मतलब हमने इंट्रोडक्शन ले लिया सेल का कि सेल होता क्या है। हमने एक डायग्राम भी सीख लिया, डायग्राम भी बनाया हमने सेल का, जिसमें हमने क्या डिफाइन किया, क्रोमोसोम्स डिफाइन किया है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स, क्रोमेटिन को भी डिफाइन किया है और न्यूक्लियर एनवेलप को भी डिफाइन किया है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब कहाँ पर चलते हैं, मेन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के ऊपर चलते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हमने स्क्रीन को कर लिया क्लियर, तो हम आगे चलते हैं। अब आगे चलने के, चलने से पहले हम आपको कुछ बताने, बताने वाले हैं कि हम जो आगे चलेंगे वो इस शीट पर हम आपको क्या बताएंगे, स्मॉलेस्ट सेल, लार्जेस्ट सेल, जो कि मेन बहुत सारी एग्जाम्स में आते हैं, ठीक है, बहुत सारी एग्जाम्स में आते हैं, उनका साइज भी पूछ लिया जाता है। तो ये सब कुछ आपको हम अभी बताने वाले हैं। तो हमने बोला कि स्मॉलेस्ट बताइए, हम हमें क्या बताइए, smallest cell, smallest cell, smallest cell बताइए, और किसमें बताइए, इन प्लांट, इन प्लांट, ठीक है, स्मॉलेस्ट सेल बताइए इन प्लांट्स। तो हमने बोला कि सर ठीक है, स्मॉलेस्ट सेल क्या होता है, माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा, स्मॉलेस्ट सेल का नाम है माइकोप्लाज्मा, ठीक है। अब आपने पूछा है मेरे से कि भाई इसकी साइज क्या होती है, तो मैंने बोला इसकी साइज होती है zero point two to zero point three mu metre, mu metre, ठीक है। जैसे हमारी किलोमीटर होती है, मीटर होती है, वैसे ही एक हमारी एक मेजरमेंट होती है म्यू मीटर, ठीक है। इसमें हम नापते हैं किसी भी सेल को माइक्रोस्कोप के अंदर, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे चलने, आगे चलने के बाद हमें ये चीज़ पता लगी कि लार्जेस्ट सेल क्या होता है। लार्जेस्ट सेल, लार्जेस्ट सेल कोई पूछ ले आपसे तो आप क्या आंसर करेंगे, लार्जेस्ट सेल known, largest cell known. तो हमने बोला लार्जेस्ट cell क्या होता है? ऑस्ट्रिच एग। क्या होता है? ऑस्ट्रिच एग, ठीक है। क्या होता है? Ostrich egg. Largest cell known क्या होता है? ऑस्ट्रिच एग। और मैं आपसे एक चीज और पूछूं कि longest cell in human body, longest cell in human body, तो मैं आपसे ब-, बताऊं क्या होता है longest cell in human body, longest cell in human body. तो longest cell in human body होता क्या है? हमने बोला कि जो लॉन्गेस्ट cell होता है ह्यूमन बॉडी के अंदर वो क्या होता है हमारा? नर्व cells. क्या होता है? Nerve cells, nerve cells, nerve cells. आपने पूछा कि सर इसकी साइज क्या होती है, तो मैंने बताया कि इसकी साइज कितनी होती है, 15 टू 18 सेंटीमीटर होती है। तो इसकी साइज हो गई किसकी? Nerve cell, longest cell in human body की साइज हमने बता दी कि 15 टू 18 सेंटीमीटर होती है। तो एक और क्वेश्चन आता है मेन एग्जाम्स में, जैसे कि हमसे पूछ लिया गया कि क्या होता है largest cell organelle, largest cell organelle, largest cell organelle, largest cell organelle. तो हमने बताया कि लार्जेस्ट cell ऑर्गेनेल क्या होगा? न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। cell में अलग ही, cell में आपको मेरे हिसाब से मजे आ रहे होंगे बढ़िया, और आपने इंट्रोडक्शन कुछ सीख लिया होगा cell का। तो अब हम आगे चलते हैं। तो आगे चलने से पहले हम स्क्रीन को कर लेते हैं क्लियर। अब आगे हमने क्या बात की, आगे हम करेंगे discovery, discovery of cell, discovery of cell. Cell है तो उसकी डिस्कवरी तो हुई होगी, किसने उसको पैदा किया, किसने उसको देखा, किसने उसको पहचाना, किसने उसको जाना, तो ये तो डिस्कवरी हो गई cell की, यही हम डिस्कस करने वाले हैं आगे, ठीक है, फर्दर। तो हमने बोला सबसे ऊपर हमने लिख दिया discovery, discovery of cell, discovery of cell. हमने बोला ये डिस्कवरी कैसे हुई, डिस्कवरी कैसे हुई, तो मैंने बोला जो cell है, cell, cell सबसे पहले एक कॉर्क में पहचाना गया था, कॉर्क, स्लाइसेस ऑफ कॉर्क में, ठीक है, ठीक है। स्लाइसेस ऑफ कॉर्क में सबसे पहले क्या हुआ था, cell पहचाना गया था। किसके द्वारा पहचाना गया था, हमने बोला कि रॉबर्ट हुकी के द्वारा पहचाना गया था। किसके द्वारा, रॉबर्ट हुकी, क्या, रॉबर्ट हुकी के द्वारा पहचाना गया था। कौन सी साल में, 1665 में पहचाना गया था।
Cell सबसे पहले किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था? रॉबर्ट हुकी के द्वारा डिस्कवर किया गया था इन द ईयर ऑफ 1665, ठीक है। अब आपने बोला सर इसने cell डिस्कवर कैसे किया, तो मैंने बताया कि cell इसने डिस्कवर किससे किया, माइक्रोस्कोप से, माइक्रोस्कोप से, माइक्रोस्कोप से। अब आपने मेरे से एक और क्वेश्चन पूछा कि माइक्रोस्कोप सर दो प्रकार के होते हैं, एक तो हमारा होता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप और एक होता है लाइट माइक्रोस्कोप को ही हम कंपाउंड माइक्रोस्कोप भी बोलते हैं, और एक हमारा होता है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो इसने क्या किया, इसके पास सस्ता सा माइक्रोस्कोप था तो इसने क्या किया, कंपाउंड माइक्रोस्कोप से ही इसको डिस्कवर किया। तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि ये कैसे दिख रहे थे, ये हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे थे, honeycomb like structure, honeycomb like structure दिख रहे थे। क्या cells उन माइक्रोस्कोप में, कंपाउंड माइक्रोस्कोप में कैसे दिख रहे थे, हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे थे, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। ये तो क्या हुआ, ये देखो, ये जो डिस्कवरी ऑफ cell है ये किसकी cell है, किसकी, डेड cell की डिस्कवरी है, डेड cell की डिस्कवरी है। ये किसकी है, डेड cell की डिस्कवरी है। तो हम आगे चलते हैं, लिविंग cell की डिस्कवरी किसने की ये भी पहचानते हैं। आ जाओ, discovery of living cell, of living cell, ठीक है। तो डिस्कवरी ऑफ लिविंग cell किसने की, सबसे पहले हम एक पॉन्ड बना लेते हैं इधर। तो यहाँ पर उसको ये जो भी साइंटिस्ट था उसको यहाँ पर कुछ अमीबा दिखा। अमीबा में सबसे पहले उसने लिविंग cell पहचाना था, तो अमीबा में उसने लिविंग cell पहचाना था जो कि पॉन्ड वाटर में, पॉन्ड वाटर से उसने लिया था, ठीक है। उसके, इसको लेने के बाद उसने उसको माइक्रोस्कोप में डाला तो उसको पता चला कि ये लिविंग cell है, लिविंग cell, ठीक है। ये क्या है, लिविंग cell है, ओके। ये क्या है, लिविंग cells. तो ये किसने किया, आपको सबको पता होगा, Anton von Leeuwenhoek, Anton von Leeuwenhoek. Living cell किसने डिस्कवर किया, एंटोन वॉन लीवेनहुक ने डिस्कवर किया। किसमें, कौन सी साल में किया सर, 1674 में इसने लिविंग cell डिस्कवर किया। तो किसमें किया, पॉन्ड वाटर में किया। पॉन्ड वाटर में इसने क्या किया, डिस्कवर किया। लिविंग cell को इसने किसमें किया, पॉन्ड वाटर में डिस्कस किया, ठीक है। और एक चीज, एक और चीज मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि एमसीक्यू से बहुत ही आ सकती है, रॉबर्ट हुकी, रॉबर्ट हुकी के बारे में बताऊंगा। रॉबर्ट हुकी।
रॉबर्ट हुक ने एक बुक पब्लिश की थी जिसका नाम था माइक्रोग्राफिया। माइक्रोग्राफिया इसने बुक इसलिए डिस्कवर की थी कि अपनी जो भी डिस्कवरी है दुनिया को बता सके, ठीक है। इसमें इसमें इसने ना डिस्कवरी ऑफ सेल को डाल दिया था और भी कई न्यूक्लियस वगैरह सब कुछ डाला था। तो इसका नाम क्या था? माइक्रोग्राफिया। ये भी याद रखने की बात है, ये भी याद रखने की बात है, माइक्रोग्राफिया। कब की थी सर? 1665 में। कहाँ पर की थी सर? लंदन में। कहाँ पर की थी? लंदन में। ये एक और इम्पोर्टेंट बात है, इसको इम्पोर्टेंट बात को आप नोट करते चलिए, मैं आपको बताऊंगा कि इसके आगे और हम क्या सीखने वाले हैं, इसके आगे, आगे हम सीखने वाले हैं, ठीक है। तो ये क्या था, देखो लिविंग सेल तो था, इसने फर्स्ट टाइम लिविंग सेल इसी ने किया था, फर्स्ट टाइम लिविंग सेल इसी ने डिस्कवर किया था। Okay, first time living cell इसी ने डिस्कवर किया था। किसने? एंटोन वॉन लीवेनहोक ने सबसे पहले फर्स्ट टाइम लिविंग सेल क्या किया था? डिस्कवर किया था, ठीक है। इसके बाद में हम पढ़ने वाले हैं कि सर ये तो समझ में आ गया कि ये किसने डिस्कवर किया लिविंग सेल और डेड सेल, लेकिन एक और चीज़ आती है एमसीक्यूज में, न्यूक्लियस किसने किया, न्यूक्लियस किसने डिस्कवर किया? तो मैं बोलूँगा सर रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस को क्या किया? डिस्कवर किया। रॉबर्ट ब्राउन ने क्या? न्यूक्लियस को डिस्कवर किया। ओके, रॉबर्ट ब्राउन ने क्या किया? न्यूक्लियस को क्या किया? डिस्कवर किया, ठीक है। अब मैं बोलूंगा आपको कब किया, कब किया, ठीक है। उसके बाद में एक आता है प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म क्या आता है? प्रोटोप्लाज्म। इसका ही एक सेल का ही एक सेल ऑर्गेनेल है प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म किसने किया? मैं बोलूंगा सर जेई पुरकिंजी ने किया। जेई पुरकिंजी ने किस क्या किया? प्रोटोप्लाज्म को क्या किया? डिस्कवर किया। कब किया सर ये भी बता दो हमें, कब किया? 1839 में क्या किया? प्रोटोप्लाज्म को जेई पुरकिंजी ने क्या किया? डिस्कवर किया। कब किया सर ये भी लिख देते हैं, इन 1839, ठीक है, इन 1839। इसके बाद में हमने डिस्कवरी ऑफ सेल जान लिया, सेल होता क्या है ये भी हमने जान लिया, इंट्रोडक्शन सब कुछ हमने जान लिया। इसके बाद में मेन जो इंपॉर्टेंट होती है वो आती है हमारी सेल थ्योरी। क्या आती है? सेल थ्योरी। तो वो भी हम सीखते हैं। सबसे पहले करते हैं पेज को क्लियर। तो इसके बाद में आता है हमारा एक और topic, main important topic cell का, सेल थ्योरी। क्या? Cell theory. मैं आपसे पूछूं कि सेल थ्योरी होता क्या है तो आप क्या बताएंगे? सेल थ्योरी सर वो होता है जिसमें कोई भी थ्योरी होती है, कोई भी साइंटिस्ट कुछ थ्योरी देते हैं, कुछ पॉइंट्स देते हैं अबाउट सेल, ठीक है, और उसको पब्लिश करते हैं आर्टिकल्स में, किसी में भी पब्लिश करते हैं और पीपल्स को बताते हैं कि ये सेल थ्योरी क्या है। तो हमने बोला सेल थ्योरी क्या है? Theory in which scientist, in which scientist tell about Cell function, cell function और इट्स पॉइंट्स, और इट्स पॉइंट्स। तो हमने बोला कि cell थ्योरी दी किसने। अब हमने सीखा कि डेड cell किसने बनाया, लिविंग cell किसने डिस्कवर किया, ये सब हमने बताया। तो हम ये भी तो जानना चाहेंगे कि cell थ्योरी किसने की। तो cell थ्योरी इन 1839 किसने की, 1839 में डिस्कवर हुई थी ये, 1838, सॉरी 38 में, किसके द्वारा, जैकब। ये क्या है, जैकब सेचडलिन। क्या है, जैकब सेचलिडिन के द्वारा की गई थी। और इसके एक फ्रेंड थे जिनका नाम था थियोडर, थियोडर सचवान, थियोडर सचवान ने, इन दोनों ने मिलकर क्या किया था, डिस्कवर, cell थ्योरी को बनाया था इन दोनों ने मिलकर। कौन सी ईयर में बनाया था सर, इन 1838 में cell थ्योरी, cell थ्योरी बनाई थी 1839 में। किसने बनाई थी, जैकोब सेसलेडिन एंड थियोडर सचवेन ने। ठीक है, cell थ्योरी हमने जान ली कि किसने किसने बनाई, ठीक है, और cell थ्योरी होती है ये भी हमने क्या जान ली। हमने बात की कि सर cell थ्योरी में cell थ्योरी जैकोब सेसलेडिन और थियोडर सचवान ने दी, ठीक है, हम ये बात मानते हैं। लेकिन इसके बाद रुडोल्फ विर्चो नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने cell थ्योरी में कुछ क्या किया, बदलाव किया। क्या किया, बदलाव। कुछ पॉइंट्स दिए उन्होंने, एक पॉइंट्स उन्होंने दिया एक, तो अभी हम लिख लेते हैं क्या क्या दिया। All cells arises from its pre-existing cells, its pre-existing cells। ठीक है, अब आप कहोगे सर इसका मतलब क्या है। जैसे कि मैंने मान लिया कि यह एक cell है, ठीक है, ये क्या है, एक cell है, ये क्या है, एक cell है, ठीक है। इसको मैं तोड़ूंगा, इसको मैं क्या करूंगा, तोड़ूंगा, तो ये मेन मेन छोटे छोटे हिस्सों में टूट जाएगा। तो ये जो बड़ा cell है ये छोटे छोटे हिस्सों में टूटेगा, तो उसी को क्या नाम हम देंगे, cell नाम देंगे। तो उन्होंने भी ये सेम अच्छी बात कही कि क्या all cells arises from its pre existing cells. ये क्या था, प्री एग्जिस्टिंग cell था पूरा, है ना, और इसको हम तोड़ेंगे तो इसके क्या cells, बहुत सारे cells बन जाएंगे, डिफरेंट cells बन जाएंगे। तो इसको हम क्या कहते हैं, रुडोल्फ विर्चो ने ये बताया था हमने, ठीक है, रुडोल्फ विर्चो ने बताया था कि ये जो चीज़ है इसको क्या बता-, किसने बताया था, रुडोल्फ विर्चो ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एम सी, एम सी क्यू से। रुडोल्फ विर्चो ने किस क्या बताया था, बताया था ये, ठीक है। तो सर इन्होंने एक वर्ड दिया था एम ऑमनेस ई सेलुला, ऑमनेस ई सेलुला इन्होंने वर्ड दिया था इस पॉइंट के हिसाब से, ऑमनेस सेलुले omnis cellulae e cellula, omnis cellulae e cellula इन्होंने क्या दिया था, एक वर्ड दिया था इस पूरी, इस पूरी सेल थ्योरी के एक मेन पॉइंट्स से, ठीक है। और ओमनिस ई सेलुला को ही हम क्या बोलते हैं, प्री एग्जिस्टिंग सेल से क्या होता है, all cells arises from pre existing cell, इसको क्या बोलते हैं, ओमनिस ई सेलुला, ठीक है। सेल थ्योरी आपको समझ में आ गई होगी। सेल थ्योरी किसने दी, फिर उसके बाद में किसने अलग बदलाव किया, ये सब आपको समझ में आ गया होगा। अब हम समझते हैं सेल थ्योरी के पॉइंट्स, सेल थ्योरी के पॉइंट्स समझते हैं। क्या समझते हैं, cell theory points, cell theory points. Cell theory के थ्री पॉइंट्स थे, लेकिन लास्ट में एक और पॉइंट आता है, viruses are the exception of cell theory. Last में एक और वर्ड आता है, viruses are the exception of cell theory, ठीक है, viruses are the exception of cell theory. तो हम बारी बारी से, बारी बारी से क्या करते हैं, सेल थ्योरी के पॉइंट्स लिखते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आता है, all organelles, all organisms, all organisms are made up of cells, are made up of cells, made up of cells, either, either they are made up of, either they are made up of multicellular, multicellular और यूनिसेलुलर, और यूनिसेलुलर, ठीक है। All organisms or organisms are made up of cells, either they are made up of multicellular or unicellular. अब आप मुझे बात बताएँगे कि ये मल्टीसेलुलर और यूनिसेलुलर होता क्या है। मल्टीसेलुलर ये क्या होता है, मल्टीसेलुलर टू और मोर cells, और ये क्या होता है, ओनली वन सेल, ठीक है। यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर के बीच में आपको डिफरेंस आ गया होगा। इसके बाद में हम जानते हैं सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या है, all metabolic reactions, reactions takes place in cell. All metabolic reactions take place in cell. ये हमारा क्या होता है, सेकंड पॉइंट हो जाता है, all metabolic reactions. Metabolic reactions बहुत सारी, बहुत प्रकार की मेटाबॉलिक रिएक्शन होती हैं हमारे शरीर में, उन्हीं को क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिक रिएक्शंस बोलते हैं। ये मेटाबॉलिक रिएक्शन बहुत सारे एसिड के द्वारा की जाती है, जैसे पेप्सिन हो गया, जैसे वो हो गया, क्या बोलते हैं, एच हो गया, और भी कई एसिड होते हैं जो कि क्या करते हैं, मेटाबॉलिक रिएक्शंस को होने में हेल्प करते हैं। उसके बाद में हम थर्ड पॉइंट जानते हैं, उसके बाद में हम थर्ड पॉइंट जानते हैं, all cells are made up of, are made up of existing cells, existing. ये सेम पॉइंट उठा के रुडोल्फ विर्चो ने इस cell थ्योरी में डाल दिया। मैंने आपको समझाया कि रुडोल्फ विर्चो कौन था, पिछले स्लाइड में मैंने आपको समझाया कि रुडोल्फ विर्चो कौन था। तो रुडोल्फ विर्चो का ये जो पॉइंट्स है ये हमारा cell थ्योरी में जाना जाता है। इसके बाद में हम एक लास्ट पॉइंट जानते हैं, लास्ट पॉइंट किसका, cell थ्योरी का। cell थ्योरी का लास्ट पॉइंट जानते हैं जो कि है viruses, viruses are the exception, are the exception, are the exception of cell theory, of cell theory, of cell theory. Viruses are the exception of cell theory. ये हमारा पॉइंट हो गया, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, पॉइंट हो गया। तो आज हमने क्या जाना, इंट्रोडक्शन जाना cell का, तो यही हमारा इंट्रोडक्शन था। इसके आगे हम क्या करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। इसके आगे हम क्या करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, एमसीक्यू करेंगे, ठीक है। हम टेन एमसीक्यू करेंगे टोटल। तो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बोर्ड में लिखवाऊंगा एमसीक्यू, तो आप राइट करना, ठीक है। मेन एमसीक्यूज हैं जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है। ये मेन एमसीक्यू हैं जो एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं। तो फर्स्ट आता है the term cell was given by, was given by, was given by Robert Brown, Robert Hooke, Robert Hooke, C Charles Darwin, C Charles Darwin, D all of the above, all of the above, ठीक है। तो वो the term cell was given by किसके द्वारा किया गया था, किसके द्वारा किया था, रॉबर्ट हुकी के द्वारा किया गया था। The term cell was given by Robert Hooke, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, who proposed, who proposed cell theory, who proposed cell theory, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन आता है हमारा Schleiden and Sachin, Sachin, B Carl Woese, Carl Woese, C point आता है हमारा डार्विन, and D point is Mendel. D point is Mendel. तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Schleiden and Schwann. Right answer क्या हो जाएगा? सेसिलिडीन एंड सचविन। ये हमने दो एमसीक्यू कर लें, ऐसे ही हम टेन एमसीक्यू करेंगे, हमारे एट एमसीक्यू भी बचते हैं, ठीक है। तो राइट करो थर्ड एमसीक्यू। थर्ड एमसीक्यू क्या हमारा? The longest cell in the human body, the longest cell in the human body, the longest cell in the human body is, ठीक है। इसमें हमने बोला कि आपको ए ऑप्शन क्या है हमारा? नर्व cells. ए ऑप्शन क्या है? Nerve cells. बी ऑप्शन क्या है? माइक्रोप्लाज्मा, माइक्रोप्लाज्मा। सी ऑप्शन हमारा क्या है? लीवर cell. डी ऑप्शन क्या है हमारा? लीवर cell. डी है किडनी cell. डी क्या है? Kidney cell. जो ह्यूमन बॉडी के बारे में, ह्यूमन बॉडी के बारे में पूछा है कि ह्यूमन बॉडी के अंदर लॉन्गेस्ट cell कौन सा है, तो हमने बात की क्या होगा इसमें ऑप्शन ए होगा नर्व cells, ठीक है। फोर्थ एमसीक्यू देखते हैं। Fourth MCQ, the number of lenses in compound light microscope, the number of, the number of lenses in compound microscope, in compound microscope, in compound microscope is, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन आपके सामने आता है वन, सेकंड ऑप्शन आपके सामने आता है टू, सी ऑप्शन आता है हमारे सामने फोर एंड डी ऑप्शन क्या आता है हमारे सामने नन। तो ऑप्शन आंसर क्या होगा इसका? इसका आंसर होगा two. The number of lenses in compound microscope is two. इसके आगे हम चलते हैं थर्ड क्वेश्चन, फिफ्थ एमसीक्यू पर। किस पर चलते हैं? फिफ्थ एमसीक्यू पर चलते हैं। किस पर चलते हैं? फिफ्थ एमसीक्यू पर। The history of the cell began in, the history of the cell began in 1665 in London and published and published a book and a published a book Micrographia, Micrographia. So the history of the cell began in 1665 in London and published a book Micrographia. तो ऑप्शन लिख लो क्या? Robert Brown, Robert Brown, B Darwin, C Mendel and D last Robert Hooke. क्या? रॉबर्ट हुकी। तो इसका फिफ्थ एमसीक्यू का हमारा आंसर क्या हो जाएगा? रॉबर्ट हुकी, डी ऑप्शन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, सिक्स्थ एमसीक्यू पर चलते हैं। सिक्स्थ एमसीक्यू पर, सिक्स्थ एमसीक्यू हमारा क्या है? The idea, the idea omnis, omnis cellula e cellulae, omnis cellula e cellulae, omnis cellula e cellulae is given by, is given by, is given by. तो फर्स्ट ऑप्शन आपके सामने मैं लिखता हूँ, क्या फर्स्ट ऑप्शन क्या लिखता हूँ आपके सामने? The idea is Robert Hooke, Robert Hooke. B option क्या लिखता हूँ? मेंडल। ये ऑप्शन क्या लिखता हूँ आपके सामने मैं लिखता हूँ Rudolf Virchow, Rudolf Virchow and D is none, and D is none. The idea omnis cellula e cellulae is given by, तो इसका राइट आंसर आपके सामने क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा रुडोल्फ विर्चो। क्या आंसर हो जाएगा? रुडोल्फ विर्चो। तो ये एमसीक्यू बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे जा सक-, पूछे जा सकते हैं, ये सेम एमसीक्यू एग्जाम में छप सकते हैं। तो हम चलते हैं अब सेवन्थ एमसीक्यू पर। इस पर चलते हैं सेवन्थ एमसीक्यू पर। स्क्रीन को कर देते हैं क्लियर, चलते हैं सेवन्थ एमसीक्यू पर। सेवन्थ एमसीक्यू हमारा which of the following has an irregular और variable shape. Which of the following, which of the following, which of the following has an irregular shape, has an, has an irregular और इरेगुलर, इरेगुलर और वेरिएबल शेप, वेरिएबल शेप। ठीक है, which of the following has a irregular और वेरिएबल शेप। ऑप्शंस लिखते हैं आपके सामने। First is Euglena, first is Euglena, second is amoeba, C is yeast and D is all of these, D is all of these. ठीक है, तो आपको पता होगा कि इस, तो आपको पता होगा कि इरेगुलर और वेरिएबल शेप कौन से ऑर्गेनिज्म की होती है। तो हमने बोला अमीबा की होती है। कैसे होती है सर, हमें इसका डायग्राम बना के दिखाओ। जैसे अमीबा ये हो गया, वैसे मान लो अमीबा ये हो गया, इसका ये क्या होता है सेंटर, ठीक है, और इसको हम क्या बोल सकते हैं, फूड वैक्यूल, फूड वैक्यूल, ठीक है, इसको हम क्या बोल सकते हैं, फूड वैक्यूल। ये करता है क्या है, फूड जैसे कोई भी बाहर फूड इसके कांटेक्ट में आएगा, वैसे मैं, मैंने मान लिया कि ये एक फूड है, मैंने मान लिया कि ये चपाती है, क्या है, चपाती, ये इसके कांटेक्ट में आया, अमीबा क्या आया, इसके कांटेक्ट में आया, अमीबा क्या आया, इसके कांटेक्ट में आया, ठीक है, अमीबा इसके कांटेक्ट में आया, अमीबा इसके कांटेक्ट में आया, तो अमीबा ने इस चपाती को अपने अंदर लिया, अंदर लिया तो ऐसे ही बनेगा। यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, फूड आ जाएगा। फूड यहाँ पर किसके तरफ से आएगा, कौन से प्रोसेस की तरफ से आएगा, मैं आपको लिख देता हूँ, सूडोपोडिया की तरफ से आएगा। किसके तरफ से आएगा, सूडोपोडिया। सूडोपोडिया के प्रोसेस से फूड वैक्यूल अपने इस फूड पार्टिकल को अमीबा के अंदर ले लेगा और इसके बाद डाइजेस्ट कर लेगा। डाइजेस्ट करने के बाद यहाँ से वह यहाँ पर सेल से इसको क्या कर देगा, इजेशन कर देगा। इजेशन, इजेशन क्या कर देगा, मतलब बाहर निकाल देगा फूड को, ठीक है। तो ये मैंने आपको समझा दिया कि सेवन्थ एमसीक्यू मैंने समझाया कि इरेगुलर शेप और अमीबा शेप, ठीक है। अब हम इसको करते हैं क्लियर, क्योंकि एमसीक्यू से रिलेटेड हमने आपको समझाया है, एमसीक्यू से रिलेटेड समझा दिया। ओके, तो बने रहने दो, तो क्या करते हैं, इतना बना रहने दो। अब एट्थ क्वेश्चन आपके सामने है। एट्थ क्वेश्चन आपके सामने क्या है, genetic material of eukaryotic cell is contained in, is genetic material, genetic material, genetic material of, genetic material of eukaryotic cell, eukaryotic, eukaryotic cell is contained in, is contained in, is contained in. First option मैं लिखता हूं आपके सामने साइटोप्लाज्म, लिखता हूं साइटोप्लाज्म। बी ऑप्शन लिखता हूं न्यूक्लियस, ये ऑप्शन क्या लिख सकता हूं, न्यूक्लियस। बी ऑप्शन मैंने आपके सामने लिखा न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियोलस। और डी ऑप्शन क्या होगा, नन। डी ऑप्शन क्या होगा, नन। तो इसमें आप बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा, what is the right answer in this question, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या चला जाएगा, न्यूक्लियस। जेनेटिक मटेरियल किसमें होता है, डीएनए और आरएनए किसमें होता है। जेनेटिक मटेरियल में क्या क्या कंटेन होता है, देखो डीएनए और आरएनए कंटेन होता है। आपको डीएनए की फुल फॉर्म बताओगे, डीऑक्साई और राइबोन्यूक्लिक एसिड, राइबोन्यूक्लिक एसिड इसकी पता होगी आपको, राइबोन्यूक्लिक एसिड, राइबोन्यूक्लिक एसिड। डीएनए और आरएनए की दोनों फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती हैं एग्जाम्स में, ठीक है। डीएनए और आरएनए की क्या पूछी जा सकती हैं, इनकी क्या पूछी जा सकती हैं, राइबोन्यूक्लिक एसिड आरएनए की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, ठीक है। अब हम चलते हैं नाइन्थ, इस पर चलते हैं नाइन्थ एमसीक्यू पर। इस पर चलते हैं अब हम नाइन्थ एमसीक्यू पर। नाइन्थ एमसीक्यू, नाइन्थ एमसीक्यू हमारा nuclear, nucleolus is a seat of, nucleolus is a seat of, मैंने बोला प्रोटीन सिंथेसिस, मैंने बोला प्रोटीन सिंथेसिस, बी बोला एंजाइम सिंथेसिस, एंजाइम सिंथेसिस, और सी बोला, क्या बोला सी? सी हमने बोला कि ribosome nucleus, ribosome synthesis, ribosome synthesis, और डी बोला हमने M R N A, M R N A synthesis, M R N A synthesis. ठीक है, तो ये न्यूक्लियस, ये बड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है, हमने आपको नहीं पढ़ाया, लेकिन अभी जान लेते हैं न्यूक्लियोलस क्या होता है। सीट क्या होता है ये? Seat of ribonucleic synthesis, ribonucleic synthesis. तो इसमें राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? C, ribonucleic synthesis, ribonucleic synthesis. अब last, last MCQ, final MCQ आपकी स्क्रीन पर आता हुआ, tenth MCQ. What is 10 MCQ? Nucleus was discovered by, nucleus was discovered by, nucleus was discovered by, was discovered by. सबसे पहले हमने क्या लिखा? मेंडल। सबसे पहले हमने क्या लिखा? मेंडल। बी हमने लिखा रॉबर्ट, रॉबर्ट हुकी, रॉबर्ट ब्राउन लिख लेते हैं, रॉबर्ट ब्राउन। सी हमने लिखा डार्विन, और डी हमने लिखा नन। डी हमने क्या लिखा? None. Nucleus was discovered by, nucleus किसने डिस्कवर किया था? Who discover, who discover nucleus, discover किसने किया था न्यूक्लियस? ये मैंने आपको पढ़ा है, इंट्रोडक्शन में पढ़ा है, तो इस, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रॉबर्ट ब्राउन। ठीक है, यहीं तक हमारी क्लास थी। हमने कुछ एमसीक्यू भी किए थे, हमने आपको इंट्रोडक्शन भी दिया cell का। ठीक है, इंट्रोडक्शन cell में हमने क्या क्या देखा? डिस्कवरी ऑफ cell देखा, व्हाट इज cell देखा, cell कौन से वर्ड से आया, cell आया लैटिन वर्ड से, उसका मतलब क्या होता है? सेलुलस और सेलुला। ठीक है, और हमने देखा कि रुडोल्फ विर्चो ने एक लास्ट में cell थ्योरी का एक पॉइंट दिया था। लास्ट में क्या पॉइंट दिया था? All cells are derived from pre existing cells. ठीक है, तो उसको हमने क्या बोला था? ओमनी सेलुला ई सेलुले। ठीक है, तो हमारी ये क्लास आज खत्म हुई, cell की हमारी ये क्लास आज खत्म हो गई। लास्ट में आपको एक मोबाइल नंबर देना चाहूँगा मैं, जिन पर आप कॉल कर सकते हो अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगी हो तो। ठीक है, ये नंबर आप नोट कर लीजिएगा, निन्यानवे उनतीस सात सौ छियासी तीन सौ सतहत्तर। ये GS planet Dinesh sir, Dinesh sir के नंबर हैं।
और मैं आपको बताऊं कि जीएस प्लेनेट पर आप कोर्स खरीद सकते हैं। कोर्स कैसे, जैसे मतलब बीएससी नर्सिंग हो गया आपका, बीएससी नर्सिंग हो गया, लैब असिस्टेंट हो गया, लैब असिस्टेंट हो गया, आरपीएससी सेकंड ग्रेड हो गया आपका, सीएटी हो गया। ये सारे बच्चे जो भी एग्ज़ाम्स फाइट करते हैं ये इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, कोई भी उनको कोर्स खरीदना हो। और आप हमारी एक एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, कर सकते हैं GS planet institute, GS planet institute. कहाँ से डाउनलोड करनी है आपको? प्ले स्टोर से, प्ले स्टोर से, ठीक है। आपको क्या करनी है, प्ले स्टोर से ये क्या करनी है, download GS planet institute application download करनी है। अगर आपको कोई कोर्स लेना हो तो, अगर आपको कोर्स लेना हो, जैसे नीट का भी हो गया, नीट का भी कोर्स है अपना, ठीक है, नीट का भी कोर्स है, सभी कोर्स हैं इस एप्लीकेशन पे, तो आप ये एप्लीकेशन से क्या कर सकते हैं, कोर्स खरीद सकते हैं और दिनेश सर से बात कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you and have a nice day.